अज देश के लिए बैंकिंग सेक्टर के लिए और देश के करोडों बैंक एकाउंट होल्डर्स के लिए बहुत ही महत्पपूर्ण दीन है दसकों से चली आ रही एक बड़ी समस्या का कैसे समाधान निकाला गया है आज का दिन उसका सांक्षी बना है आज के आयोजन का जो नाम दिया गया है उसमें डिपो जिटर्स फर्स्ट जमा कारता सबसे पहले की भावना को सबसे पहले रखना और इसे और सटिक बना रहा है बीते कुछ दिनों में एक लाग से ज़्यादा डिपोजिटर्स को बर्सों से फसा हुआ उनका पैसा उनके खाते में जमा हो गया है और ये राशी करीब करीब तेरा सो करोड रुपिय से भी ज़्यादा है अभी आज यहाँ इस कारकम में और इसके बाद भी तिन लाक और ऐसे डिपोजिटर्स को बैंकों में फसा उनका पैसा उनके खाते में जमा होने वाला है पैसा उनकों मिलने वाला है यह अपने आप में छोटी बात नहीं है और मैं खास करके हमारे देश को हमारे जो मीडिया के साथ ही हैं आज मैं उनसे रिक्वेश करना चाहता हूं और मेरा अनुभव है जब स्वच्छता अभियान चला रहा था मैंने मीडिया के मित्रों को रिक्वेश्ट की आज भी उसको वो बराबर मेरी मदद कर रहे हैं आज मैं फिर से उनको रिक्वेश्ट कर रहा हूं हम जानते हैं को बैंक डूब जाएं तो कई दिनों तक खबरें फैली रहती है टीवी प्वारा खबारों में स्वाभाविक भी है कि वह घटना ही ऐसी होती है कि बड़ी बड़ी हिल्लाइज में बन जाती हैं बहुत स्वाभाविक हैं लेकिन आज जब देश ने एक बहुत बड़ा जा रहा है मैं चाहूंगा कि उसकी भी उतनी ही चर्चा मीडिया में हो बार बार हो कि इसलिए नहीं कि मोदी ने किया इसलिए करना है कि इसलिए जरूरी है कि देश के डिपोजिटर्स में विश्वास पैदा हो कि हो सकता है कुछ लोगों के गलत कारणों से गलत आदतों से बैंक डूबेगा हो सकता है लेकिन जमा करता का पैसा नहीं डूबेगा जमा करता का पैसा सुरक्षित रहेगा यह मैसेज से देश के जमा करता में विश्वास पैदा होगा बैंकिंग व्यवस्था पर भरोस्था पैदा होगा और यह बहुत जरूरी है